liveindia24 चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित उपन्यास वरदान से ली गई कहानी प्रेम का स्वप्न। मनुष्य का हृदय अभिलाषाओं का क्रीड़ा स्थल और कामनाओं का आवास है। कोई समय वह था जबकि माधवी माता के अंक में खेलती थी। उस समय हृदय अभिलाषा और चेष्टाहीन था, किंतु जब मिट्टी के घरौंदे बनाने लगी उस समय मन में यह इच्छा उत्पन्न हुई कि मैं भी अपनी गुड़िया का विवाह करूंगी। वह लड़कियां अपनी गुड़िया ब्याह रही हैं, क्या मेरी गुड़िया कुंवारी रहेगी? मैं अपनी गुड़िया के लिए गहने बनवाऊंगी, उसे वस्त्र पहनाऊंगी, उसका विवाह करूंगी। इस इच्छा ने उसे कई मास तक रुलाया, पर गुड़िया के भाग में विवाह न बदा था। एक दिन मेघ घिर आए और मूसलाधार पानी बरसा। घरौंदा वृष्टि में बह गया और गुड़ियों के विवाह की अभिलाषा अपूर्ण रह गई। कुछ काल और बीता, वह माता के संग विरजन के यहाँ आने जाने लगी। उसकी मीठी मीठी बातें सुनती और प्रसन्न होती, उसके थाल में खाती और उसकी गोद में सोती। उस समय भी उसके हृदय में यह इच्छा थी कि मेरा भवन परम सुंदर होता, उसमें चांदी के किवाड़ लगे होते, भूमि ऐसी स्वच्छ होती कि मक्खी बैठे और फिसल जाए। मैं विरजन को अपने घर ले जाती और वहाँ अच्छे अच्छे पकवान बनाती और खिलाती, उत्तम पलंग पर सुलाती और भली भांति उसकी सेवा करती। यह इच्छा वर्षों तक हृदय में चुटकियाँ लेती रही, किंतु उसी घरौंदे की भांति यह घर भी ढह गया और आशाएं निराशा में परिवर्तित हो गईं। कुछ काल और बीता, जीवन काल का उदय हुआ। विरजन ने उसके चित्त पर प्रतापचंद का चित्र खींचना आरंभ कर दिया। उन दिनों इस चर्चा के अतिरिक्त उसे कोई बात अच्छी न लगती थी। उसके हृदय में प्रतापचंद की चेरी बनने की इच्छा उत्पन्न हुई। पड़े पड़े हृदय से बातें किया करती, रात्रि में जागरण करके मन का मोदक खाती। इन विचारों में चित्त पर एक उन्माद सा छा जाता, किंतु प्रतापचंद इसी बीच में गुप्त हो गए और उसी मिट्टी के घरौंदे की भांति ये हवाई के लिए ढह गए। आशा के स्थान पर हृदय में शोक रह गया। अब निराशा ने उसके हृदय में आशा की शेष न रखा। वह देवताओं की उपासना करने लगी, व्रत रखने लगी कि प्रतापचंद पर समय की कुदृष्टि न पड़े। इस प्रकार अपने जीवन में कई वर्ष उसने तपस्वी बनकर व्यतीत किए, कल्पित प्रेम के उल्लास में चूर होती। किंतु आज तपस्विनी का व्रत टूट गया। मन में नूतन अभिलाषाओं ने सिर उठाया। दस वर्ष की तपस्या एक क्षण में भंग हो गई। क्या यह इच्छा भी उसी मिट्टी के घरौंदों की भांति पददलित हो जाएगी? आज जब से माधवी ने बालाजी की आरती उतारी है, उसके आंसू नहीं रुके। सारा दिन बीत गया, एक एक करके तार निकलने लगे। सूर्य थक कर छिप गया और पक्षीगण घोंसलों में विश्राम करने लगे, किंतु माधवी के नेत्र नहीं थके। वह सोचती है कि हाय, क्या मैं इसी प्रकार रोने के लिए बनाई गई हूँ? मैं कभी हंसी भी थी जिसके कारण इतना रोती हूँ। हाय, रोते रोते आधी आयु बीत गई, क्या शेष भी इसी प्रकार बीतेगी? क्या मेरे जीवन में एक दिन भी शेष ऐसा न रहेगा जिसे स्मरण करके संतोष हो कि मैंने भी कभी सुदिन देखे थे। आज के पहले माधवी कभी ऐसे नैराश्य पीड़ित और छिन्न हृदय नहीं हुई थी। वह अपने कल्पित प्रेम में निमग्न थी। आज उसके हृदय में नवीन अभिलाषाएं उत्पन्न हुई हैं। आंसू उन्हीं से प्रेरित हैं। जो हृदय सोलह वर्ष तक आशाओं का आवास रहा है वो वही इस समय माधवी की भावना का अनुमान कर सकता है। स्वामा के हृदय में नवीन इच्छाओं ने सिर उठाया है। जब तक बालाजी को न देखा था तब तक उसकी सबसे बड़ी अभिलाषा यह थी कि वह उन्हें आंखें भर कर देखती और हृदय शीतल कर लेती। आज जब आंखें भर देख लिया तो कुछ और देखने की इच्छा उत्पन्न हुई। शोक वह इच्छा उत्पन्न हुई माधवी के घरौंदों की भांति मिट्टी में मिल जाने के लिए। आज सोमा विरजन और बालाजी सायंकाल तक बातें होती रहीं। बालाजी ने अपने अनुभवों का वर्णन किया, स्वामा ने अपनी राम कहानी सुनाई और विरजन ने कहा थोड़ा किंतु सुना बहुत। मुंशी संजीवन लाल के संन्यास का समाचार पाकर दोनों रोई। जब दीपक जलने का समय आ पहुंचा तो बालाजी गंगा की ओर संध्या करने चले गए और स्वामा भोजन बनाने बैठी। आज बहुत दिनों के पश्चात स्वामा मन लगाकर भोजन बना रही थी और दोनों बात करने लगे। स्वामा बोली, बेटी मेरी यह हार्दिक अभिलाषा थी कि मेरा लड़का संसार में प्रतिष्ठित हो और ईश्वर ने मेरी लालसा पूरी कर दी। प्रताप ने पिता और कुल का नाम उज्जवल कर दिया। आज जब प्रातःकाल मेरे स्वामी जी की जय सुनाई जा रही थी तो मेरा हृदय उमड़ उमड़ आया था। मैं केवल इतना चाहती हूँ कि वे यह वैराग्य त्याग दें। देश का उपकार करने से मैं उन्हें नहीं रोकती। मैंने तो देवी जी से यही वरदान मांगा था, परंतु उन्हें सन्यासी के वेश में देखकर मेरा हृदय विदीर्ण हुआ जाता है। विरजन स्वामा का अभिप्राय समझ गई। बोली, चाची यह बात तो मेरे चित्त में पहले से ही जमी हुई है, अवसर पाते ही अवश्य छेड़ूंगी। स्वामा ने कहा, अवसर तो कदाचित ही मिले, इसका कौन ठिकाना। अभी जी में आए कहीं चल दें। सुनती हूँ सोटा हाथ में लिए अकेले वनों में घूमते हैं। मुझसे अब बेचारी माधवी की दशा नहीं देखी जाती। उसे देखती हूँ तो कैसे कोई मेरे हृदय को महसूसने लगता है। मैंने बहुतेरी स्त्रियाँ देखी हैं, अनेक का वृतांत पुस्तकों में पढ़ा, किंतु ऐसा प्रेम कहीं नहीं देखा।
बेचारी ने आधी आयु रो रो कर काट दी और कभी मुख न मैला किया। मैंने कभी उसे रोते नहीं देखा, परंतु रोने वाले नेत्र और हंसने वाले मुख छिपे नहीं रहते। मुझे ऐसा ही पुत्र वधू की लालसा थी, सो भी ईश्वर ने पूर्ण कर दी। तुमसे सत्य कहती हूँ, मैं उसे पुत्रवधू समझती हूँ, आज से नहीं वर्षों से। व्रजरानी बोली, आज उसे सारे दिन रोते ही बीता, बहुत उदास दिखाई देती है। स्वामा ने कहा, तो आज ही उनकी चर्चा छेड़ो, ऐसा ना हो कि कल किसी और स्थान पर चल दें तो फिर एक युग प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। व्रजरानी कुछ सोचकर बोली, चर्चा करने को तो मैं करूँ, किंतु माधवी स्वयं जिस उन्मत्तता से साथ यह कार्य कर सकती है कोई दूसरा नहीं कर सकता। स्वामा ने कहा, वह बेचारी मुख से क्या कहेगी? व्रजरानी बोली, उसके नेत्र सारी कथा कह देंगे। स्वामा ने कहा, लल्लू अपने मन में क्या कहेंगे? व्रजरानी ने कहा, कहेंगे क्या, यह तुम्हारा भ्रम है जो तुम उसे कुंवारा समझ रही हो। वह प्रताप चंद की पत्नी बन चुकी है, ईश्वर के यहाँ उसका विवाह उनसे हो चुका। यदि ऐसा ना होता तो क्या जगत में पुरुष ना थे? माधवी जैसी स्त्री को कौन नेत्रों में न स्थान देगा? उसने अपना आधा यौवन व्यर्थ रो रो कर बिताया है। उसने आज तक ध्यान भी किसी अन्य पुरुष को स्थान नहीं दिया। बारह वर्ष के तपस्वी का जीवन व्यतीत कर रही है और वह पलंग पर नहीं सोई, कोई रंगीन वस्त्र नहीं पहना, केश तक नहीं गुथाए। क्या इन व्यवहारों से नहीं सिद्ध होता कि माधवी का विवाह हो चुका? हृदय का मिलाप सच्चा विवाह है। सिंदूर का टीका, ग्रंथि, बंधन और भंवर ये सब संसार के ढकोसले हैं। स्वामा, अच्छा, जैसा उचित समझो करो, मैं केवल जग हसाई से डरती हूँ। रात में नौ बजे थे, आकाश पर तारे छिटके हुए थे। माधवी वाटिका में अकेली किंतु अति दूर है। क्या कोई वहाँ तक पहुँच सकता है? क्या मेरी आशाएं भी इन्हीं नक्षत्रों की भांति हैं? इतने में विरजन ने उसका हाथ पकड़कर हिलाया। माधवी चौंक पड़ी। विरजन बोली, अंधेरे में बैठी क्या कर रही हो? माधवी ने कहा, कुछ नहीं, वो तारे को देख रही हूँ, वे कैसे सुहावने लगते हैं किंतु मिल नहीं सकते। विरजन ने कलेजे में बर्छी सी लग गई। धीरज धरकर बोली, यह तारे गिनने का समय नहीं है। जिस अतिथि के लिए आज भोर से ही फूली नहीं समाती थी, क्या इसी प्रकार उसकी अतिथि सेवा करोगी? माधवी बोली, मैं ऐसी अतिथि की सेवा के योग्य कब हूँ? विरजन ने कहा, अच्छा, यहाँ से उठो तो मैं अतिथि सेवा की रीति बताऊँ। दोनों भीतर आए। स्वामा भोजन बना चुकी थी। बालाजी को माता के हाथ की रसोई बहुत दिनों से प्राप्त हुई थी। उन्होंने बड़े प्रेम से भोजन किया। स्वामा खिलाती जाती थी और रोती जाती थी। बालाजी खा पी कर लेटे तो विरजन ने माधवी से कहा, अब यहाँ कोने में मुख बांध कर क्यों बैठी हो? माधवी बोली, कुछ तो खाने को दे दो, अब यहीं से जी चाहता है। विरजन ने माधवी से कहा, ऐसे निराश ना हो, क्या इतने दिनों का व्रत एक दिन में भंग कर दोगी? माधवी उठी, परंतु उसका मन बैठा जाता था, जैसे मेघों की काली काली घटाएं उठती हैं और ऐसा प्रतीत होता है कि अब जल थल एक हो जाएगा, परंतु अचानक पंछुआ वायु चलने के कारण सारी घटा काय की भांति फट जाती है। उसी प्रकार उस समय माधवी की गति हो रही है और वह शुभ दिन देखने की लालसा उसके मन में बहुत दिनों से थी। कभी वह दिन भी आएगा जबकि मैं इसके दर्शन कर पाऊंगी और उनकी अमृत वाणी मैं श्रवण तृप्त करूंगी। इस दिन के लिए उसने मान्यताएं कैसी मानी थी, इस दिन के ध्यान से ही उसका हृदय कैसा खिला उठता था। आज भोर ही से माधवी बहुत प्रसन्न थी। उसने बड़े उत्साह से फूलों का हार गूंथा था, सैकड़ों कांधे हाथ में चुभा लिए, उन्मत्त की भांति गिर गिर पड़ती थी। यह सब हर्ष और उमंग इसलिए तो था कि आज वह शुभ दिन आ गया, आज वह दिन आ गया जिसकी कि चिरकाल से आंखों लगी हुई थी। वह समय भी अब स्मरण नहीं जब यह अभिलाषा मन में नहीं, जब यह अभिलाषा मन में ना रही हो, परंतु इस समय माधवी के हृदय की वह गत नहीं है। आनंद की भी सीमा होती है, कदाचित वह माधवी के मन की सीमा थी जब वह वाटिका में झूम झूम कर फूलों से आंचल भर रही थी। जिसने कभी सुख का स्वाद ही न चखा हो उसके लिए इतना ही आनंद बहुत है। वह बेचारी इससे अधिक आनंद का भार नहीं संभाल सकती। जिन अधरों पर कभी हंसी आती ही नहीं, उनकी मुस्कान ही हंसी है। तुम ऐसे से अधिक हंसी की आशा क्यों करते हो? माधवी बालाजी की ओर, परंतु इस प्रकार इस प्रकार नहीं जैसे एक नवेली बहू आशाओं से भरी हुई श्रृंगार किए अपने पति के पास जाती है। वही घर था जिसे वह अपने देवता का मंदिर समझती थी। जब वह मंदिर शून्य था तब वह आ आकर आंसुओं के पुष्प चढ़ाती थी। आज जब देवता ने वास किया है तो वह पूरे इस प्रकार मचल मचल कर आ रही है। रात्रि भली भांति आर्द्र हो चुकी थी। सड़क पर घंटों के शब्द सुनाई दे रहे थे। माधवी दबे पांव बालाजी के कमरे के द्वार तक गई। उसका हृदय धड़क रहा था। भीतर जाने का साहस न हुआ, मानो किसी ने पैर पकड़ लिए। उल्टे पांव फिर आई और पृथ्वी पर बैठकर रोने लगी। उसके चित्त ने कहा, माधवी, यह बड़ी लज्जा की बात है। बालाजी की चेरी सही माना कि तुझे उनसे प्रेम है, किंतु तू उसकी स्त्री नहीं है। तुझे इस समय उनके गृह में रहना उचित नहीं है। तेरा प्रेम तुझे उनकी पत्नी नहीं बना सकता।
प्रेम और वस्तु है और सुहाग और वस्तु। प्रेम चित्त की प्रवृत्ति है और ब्याह एक पवित्र धर्म है। तब माधवी को एक विवाह का स्मरण हो आया। वर ने भरी सभा में पत्नी की बाह पकड़ती थी और कहा था कि इस स्त्री को मैं अपने गृह की स्वामिनी और अपने मन की देवी समझता हूँ। इस सभा के लोग आकाश, अग्नि और देवता इसके साक्षी रहें। हाँ, ये कैसे शुभ शब्द हैं। अब मुझे कभी ऐसे शब्द सुनने का मौका प्राप्त न हुआ। मैं न अग्नि को अपना साक्षी बना सकती हूँ, न देवताओं को और न आकाश को। परंतु हे अग्नि, हे आकाश के तारों और हे देवलोक वासियों, तुम साक्षी रहना कि माधवी ने बालाजी की पवित्र मूर्ति को हृदय में स्थान दिया है, किंतु किसी निकृष्ट विचार को हृदय में न आने दिया। यदि मैंने घर के भीतर पैर रखा हो तो हे अग्नि, तुम मुझे अभी जलाकर भस्म कर दो। हे आकाश, यदि तुमने अपने अनेक नेत्रों से मुझे गृह के में जाते देखा है तो इसी क्षण मेरे ऊपर इंद्र का वज्र गिरा दो। माधवी कुछ काल तक इसी विचार में मग्न बैठी रही। अचानक उसके कान में भक भक की ध्वनि सुनाई दी। उसके उसने चौंक कर देखा तो बालाजी का कमरा अधिक प्रकाशित हो गया था और प्रकाश खिड़कियों से बाहर निकलकर आंगन में फैल रहा था। माधवी के पांव तले से मिट्टी निकल गई। ध्यान आया कि मेज पर लैंप भभक उठा। वायु की भांति वह बालाजी के कमरे में घुसी। देखा तो लैंप फटक पृथ्वी पर गिर पड़ा है और भूतल के बिछावन में तेल फैल जाने के कारण आग लग गई है। दूसरे किनारे पर बालाजी सुख से सो रहे थे। अभी तक उनकी निंद्रा ना खुली थी। उन्होंने कालीन समेटकर एक कोने में रख दिया था। विद्युत की भांति लपक कर माधवी ने वह कालीन उठा लिया और भभकती हुई ज्वाला के ऊपर गिरा दिया। धमाके का शब्द सुना तो बालाजी ने चौंक कर आंखें खोली। घर में धुआं भरा था और चतुर्दिक तेल की दुर्गंध फैली हुई थी। इसका कारण वह समझ गए। बोले, कुशल हुआ, नहीं तो कमरे में आग लग जाती। माधवी बोले, जी हाँ, यह लैंप गिर पड़ा था। बालाजी ने कहा, तुम बड़े अवसर से आ पहुंची। माधवी बोला, मैं यहीं बाहर बैठी हुई थी। बालाजी ने कहा, तुमको बड़ा कष्ट हुआ, अब जाकर शयन करो, रात बहुत हो गई है। माधवी बोली, चली जाऊंगी, शयन तो नित्य ही करना है, यह अवसर न जाने फिर कब आएगा। माधवी की बातों से अपूर्व करुणा भरी हुई थी। बालाजी ने उसकी ओर ध्यानपूर्वक देखा और जब उन्होंने पहले माधवी को देखा था उस समय वह एक खिलती हुई कली थी और आज वह एक मुरझाया हुआ पुष्प है। न मुख पर सौंदर्य था, नेत्रों में आनंद की झलक, न मांग में सुहाग का संचार था, न माथे पर सिंदूर का टीका, शरीर में आभूषणों का चिन्ह भी न था। बालाजी के अनुमान लगाया जाना कि यह विधाता ने ठीक तरुणावस्था में इस दुखिया का सुहाग हरण किया है।
परम उदार होकर बोले, क्यों माधवी, तुम्हारा तो विवाह हो गया है ना? माधवी के कलेजे में कटारी सी चुभ गई। सजल नेत्र होकर बोली, हाँ हो गया है। बालाजी ने कहा, और तुम्हारा पति? माधवी बोली, उन्होंने मेरी सुध ही नहीं, उनका विवाह मुझसे नहीं हुआ। बालाजी विस्मित होकर बोले, तुम्हारा पति करता क्या है? माधवी बोले, देश की सेवा। बालाजी की आंखों के सामने से पर्दा सा हट गया। वे माधवी क्या मनोरथ जान गए और बोले, माधवी, इस विवाह को कितने दिन हुए? बालाजी के नेत्र सजल हो गए और अब मुख पर जाति के मद का उन्माद सा छा गया। भारत माता, आज इस पतित अवस्था में भी तुम्हारे अंक में ऐसी ऐसी देवियां खेल रही हैं जो एक भावना पर अपने यौवन और जीवन की आशाएं समर्पण कर सकती हैं। बोले, ऐसे पति को तुम त्याग क्यों नहीं देती? माधवी ने बालाजी की ओर अभिमान से देखा और कहा, स्वामी जी, आप अपने मुख से ऐसे कहें, मैं आर्यबाला हूँ। मैंने गांधारी और सावित्री के कुल में जन्म लिया है। जिसे एक बार मन में अपना पति मान चुकी उसे नहीं त्याग सकते। यदि मेरी आयु इसी प्रकार रोते रोते कट जाए तो भी अपने पति की ओर से मुझे कुछ खेद न होगा। जब तक मेरे शरीर में प्राण रहेगा मैं ईश्वर से उनका हित चाहती रहूँगी। मेरे लिए यही क्या कम है जो ऐसे महात्मा के प्रेम ने मेरे हृदय में निवास किया है। मैं इसी का अपना सौभाग्य समझती हूँ। मैंने एक बार अपने स्वामी को दूर से देखा था, वह चित्र एक क्षण के लिए भी आंखों से नहीं उतरा। जब कभी मैं बीमार हुई हूँ तो उसी चित्र ने मेरी शुश्रूषा की है। जब कभी मैंने वियोग के आंसू बहाए हैं तो उसी चित्र ने मुझे सांत्वना दी है। उस चित्र वाले पति को मैं कैसे त्याग दूं? मैं उसकी हूँ और सदैव उसी की रहूँगी। मेरा हृदय और मेरे प्राण सब उनकी भेंट हो चुके हैं। यदि वे कहें तो आज मैं अग्नि के अंक में ऐसे हर्षपूर्वक जा बैठूं जैसे फूलों की शैया पर। यदि मेरे प्राण उनके किसी काम आए तो मैं उसे ऐसी प्रसन्नता से दे दूं जैसे कोई उपासक अपने इष्ट देव को फूल चढ़ाता हो। माधवी का मुखमंडल प्रेम ज्योति के करुण हो गया था। बालाजी ने सब कुछ सुना और चुप हो गए। सोचने लगे, यही स्त्री है जिसने केवल मेरे ध्यान पर अपना जीवन समर्पण कर दिया। इस विचार से बालाजी के नेत्र अश्रुपूरित हो गए। और जिस प्रेम ने एक स्त्री का जीवन जलाकर भस्म कर दिया हो, उसके लिए एक मनुष्य के धैर्य को जला डालना कोई बात नहीं। प्रेम के सामने धैर्य कोई वस्तु नहीं है। वह बोले, माधवी, तुम जैसी देवियां भारत की गौरव है। मैं बड़ा भाग्यवान हूँ कि तुम्हारे प्रेम जैसी अनमोल वस्तु इस प्रकार मेरे हाथ आ रही है। यदि तुमने मेरे लिए योगिनी बनना स्वीकार किया है तो मैं भी तुम्हारे लिए इस संशय और वैराग्य का त्याग कर सकता हूँ। जिसके लिए तुमने अपने को मिटा दिया, वह तुम्हारे लिए बड़ा से बड़ा बलिदान करने से भी नहीं हिचकिचाएगा। माधवी इसके लिए पहले से ही तैयार थी। तुरंत बोली, स्वामी जी, मैं परम अबला और बुद्धिहीन स्त्री हूँ, परंतु मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि निज विलास का ध्यान आज तक एक पल के लिए भी मेरे मन में नहीं आया। यदि आपने यह विचार किया कि मेरे प्रेम का उद्देश्य केवल यह है कि आपके चरणों में सांसारिक बंधनों की बेड़ियाँ डाल दूँ तो आपने इसका महत्व नहीं समझा। मेरे प्रेम का उद्देश्य वही था जो आज मुझे प्राप्त हो गया। आज का दिन मेरे जीवन का सबसे शुभ दिन है। आज मैं अपने प्राणनाथ के सम्मुख खड़ी हूँ और कानों में उनकी अमृतवाणी सुन रही हूँ। स्वामी जी, मुझे आशा न थी कि इस जीवन में मुझे यह दिन देखने का सौभाग्य होगा। यदि मेरे पास संसार का राज्य होता तो मैं इसी आनंद से उसे आपके चरणों में समर्पण कर देती। मैं हाथ जोड़कर आपसे प्रार्थना करना चाहता हूँ कि मुझे अब इन चरणों से अलग न कीजिए। मैं संन्यास ले लूँगी और आपके संग रहूँगी, वैराग्नि बनूँगी, भभूति रमाऊंगी, परंतु आपका संग न छोड़ेंगी। प्राणनाथ, मैंने बहुत दुख सहे हैं, अब यह जलन नहीं सही जाती। यह कहते कहते माधवी का कंठ रुन गया और आंखों से प्रेम की धार बहने लगी। उससे वहाँ न बैठा गया, उठकर प्रणाम किया और विरजन के पास आकर बैठ गई। व्रजरानी ने उसे गला लगा लिया और पूछा, क्या बातचीत हुई? माधवी बोली, जो तुम चाहती थी। व्रजरानी ने फिर कहा, सच क्या बोले? माधवी बोली, यह न बताऊंगी। व्रजरानी को मानो पड़ा हुआ धन मिल गया था। बोली, ईश्वर ने बहुत दिनों से मेरा मनोरथ पूरा किया, मैं अपने यहाँ से विवाह करूंगी। माधवी निराश भाव से मुस्काई। विरजन ने कंपित स्वर से कहा, हमको भूल न जाओगी? उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। फिर वह स्वर संभाल कर बोली, हमसे तू बिछुड़ जाएगी। माधवी ने कहा, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं न जाऊंगी। विरजन ने कहा, चल बातें न बना। माधवी बोली, देख लेना। विरजन ने कहा, देखा है, जोड़ा कैसे पहनेगी? माधवी बोली, उज्ज्वल जैसे बंगले का पर। विरजन, सुहाग का जोड़ा केसरिया रंग का होता है। माधवी बोली, मेरा श्वेत रहेगा। विरजन बोली, तुझे चंद्रहास बहुत भाता है, मैं अपना दे दूंगी। माधवी ने कहा, हार के स्थान पर कंठी दे देना। विरजन बोली, कैसी बातें कर रही हो? माधवी बोली, अपने श्रृंगार की। विरजन ने कहा, तेरी बातें समझ में नहीं आती, तू इस समय इतनी उदास क्यों है? तूने उस रत्न के लिए कैसी कैसी तपस्या की, कैसा कैसा योग साधा, कैसे कैसे व्रत किए, और तुझे जब यह रत्न मिल गया तो हर्षित नहीं दिखाई पड़ती। माधवी बोली, तुम विवाह की बातचीत करती हो, इससे मुझे दुख होता है। विरजन ने कहा, यह तो प्रसन्न होने की बात है। माधवी बोली, बहन, मेरे भाग में प्रसन्नता लिखी ही नहीं, और जो पक्षी बादलों में घोंसला बनाना चाहता है वह सर्वदा डालियों पर रहता है। मैंने निर्णय कर लिया है कि जीवन की यह शेष समय इसी प्रकार प्रेम का सपना देखने में काट दूंगी।